Now consider example A cross B cross C. तो ब्रैकेट जो यहाँ पे प्लेस करी गई है बी क्रॉस सी पे प्लेस करी गई है, ठीक है। तो हमें इस जो A cross B cross C है, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि ये एक वेक्टर प्रोड्यूस होता है, that means that is a vector product या वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट कहें। तो अगर ये वेक्टर क्वांटिटी है तो हमें डायरेक्शन डिटरमाइन करनी पड़ेगी कि इसकी डायरेक्शन किधर होगी, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग देखते हैं, सपोज़ इससे पहले हम लोग थोड़ा सा बेसिक देखते हैं कि अगर मान लीजिए कि ये कोई ग्रीन वेक्टर है, ठीक है, ग्रीन वेक्टर है या ये प्लेन है जिस पे ये परपेंडिकुलर है आपका ग्रीन वेक्टर, ठीक है। तो जो ये ग्रीन लाइन होगी that is known as a normal, normal to the plane. अगर ये प्लेन की नॉर्मल है तो कोई भी वेक्टर अगर आप कंसीडर करते हो, ठीक है, कोई भी वेक्टर अगर आप कंसीडर करते हो इस प्लेन में, ठीक, या आपको ये कह दिया जाए कि इस ग्रीन वेक्टर के परपेंडिकुलर वेक्टर ड्रॉ करना है, ठीक है। तो अगर हम कोई वेक्टर ड्रॉ करते हैं, सपोज़ ये हमारा कोई वेक्टर है और ये इस, इस ग्रीन वेक्टर से एंगल कितना बना रहा है, थीटा बना रहा है। सपोज़ अगर ये थीटा 90 डिग्री हो जाए, ठीक है, अगर ये थीटा 90 डिग्री हो जाएगा, इसका मतलब कि वो वेक्टर कहाँ आ जाएगा आपका, वो वेक्टर इस प्लेन में आ जाएगा, ठीक है, that will be 90 degree. इसका मतलब कि अगर हमें इस ग्रीन वेक्टर पे परपेंडिकुलर वेक्टर ड्रॉ करना है तो वो सारे वेक्टर इस प्लेन में लाई करेंगे। All these vectors are perpendicular to the green vectors, ठीक है। अब रिवर्स सोचा जा सकता है, ठीक है, रिवर्स क्या सोच सकते हैं हम लोग, कैसे, नाउ तो consider a vector B and C. तो बी क्रॉस सी आपका कहाँ होगा, बी क्रॉस सी जो वेक्टर होगा आपका वो जो बी क्रॉस सी वेक्टर आपका होगा बी क्रॉस सी, तो बी की तरफ हम लोग पाम करेंगे और सी की तरफ क्या करेंगे, कर्ल करेंगे। बी की तरफ आप पाम करोगे और सी की तरफ कर्ल करोगे। तो जब बी की तरफ पाम करके सी की तरफ कर्ल करोगे तो ये वेक्टर जो आएगा वो इस साइड में आएगा। That means that is the direction of B cross C, that is the direction of B cross C. तो ये आपका बी क्रॉस सी का डायरेक्शन है। अब अगर हमें ये देखना है कि ये जो वेक्टर आया है बी क्रॉस सी और जो वेक्टर ए है, ठीक है, ये वेक्टर्स अलग प्लेन में है, बी सी के प्लेन में है नहीं, तो बी क्रॉस सी मतलब अगर ए की तरफ हम पाम करें और इस डायरेक्शन में कर्ल करें, ठीक है, तो वो वेक्टर किधर आएगा। ये जो प्लेन है ये ए और B cross C, B cross C का प्लेन है, मतलब ग्रीन वेक्टर और वाइट वेक्टर जो हमने ए ड्रॉ किया गया है, ये इनका प्लेन है। और जो हमारा इनका प्रोडक्ट आने वाला है, ए से बी क्रॉस सी की तरफ कर्ल करेंगे, जो ये प्रोडक्ट आने वाला है वो प्रोडक्ट कहाँ आएगा? तो सिंपल सी बात है, ये रेड वाला, that is the, that, that is the A cross B cross C. इसका मतलब ये जो वेक्टर है ये कहाँ है, ये वेक्टर बी और सी के प्लेन में है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो A cross, A cross B cross C है, ये वेक्टर बी और सी के, बी और सी के प्लेन में आता है, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि, अ, इसका मतलब ये वेक्टर, ठीक है, जो वेक्टर बी है और वेक्टर सी है और जो vector A cross B cross C है, ये तीनों ही वेक्टर कोप्लेनर होंगे, ठीक है। ये तीनों वेक्टर क्या होंगे, these are the coplanar. और अगर कोप्लेनर हैं तो हम इस वेक्टर को क्या लिख सकते हैं, इस वेक्टर को लिख सकते हैं that is the linear combination of B and C, that means some lambda times vector B और plus some mu times vector C, where lambda and mu are some real number, non zero real number हम कह सकते हैं, at least one of them is non zero, इस फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये कोप्लेनर है, या यूँ कहें कि कोई वेक्टर बी और सी के प्लेन में लिखना है तो वो हम लोग लीनियर कॉम्बिनेशन लिख सकते हैं बी और सी का, lambda B plus mu C. अब जब भी हम इसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, तो लैम्डा जो टर्न आउट होके आता है that is equals to, uh, that comes out to be A dot C, A dot C, ठीक है, ए डॉट सी ये क्या है, जो आपका सबसे ए से जो सबसे दूर वाला वेक्टर है, ठीक है, ए डॉट सी आता है, ठीक है, बी का कोएफिशिएंट, और जो म्यू है that comes out to be A dot B, मतलब ए के जो नज़दीक है, इसका माइनस टाइम्स, ठीक है। That means आपका जो ये ट्रिपल प्रोडक्ट है इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको लिखा जा सकता है A cross B cross C, it could be written as a, ये एक नंबर होगा, ए डॉट सी एक नंबर होगा, that means A dot C स्केल अप कर दिया जाएगा, लैम्डा टाइम्स बी वेक्टर को स्केल अप किया गया है, ठीक है, मतलब A dot C times vector B को स्केल अप कर दिया, इसकी लेंथ को अल्टर किया गया, बढ़ाया या घटाया गया, डिपेंड करता है ए डॉट सी की वैल्यू जो आएगी वो उसका मैग्नीट्यूड एक से ज़्यादा होगा या फिर एक से कम होगा। अगर एक से ज़्यादा होगा तो लेंथ बढ़ गई होगी, है ना, एक से कम होगा तो लेंथ घट गई होगी। तो इसे स्केल अप किया गया। इसी तरह से जो सी वेक्टर है उसको स्केल अप किया गया कितने times, A dot B times, A dot B times, that is C. तो ये आपका, ये टोटल आपका क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सिंपल एप्लीकेशन देखते हैं, ठीक है, इसका। सपोज हमने ले लिया I cross I cross I cross J cross K, ठीक है, I cross J cross K। तो अगर फॉर्मूला अप्लाई करें, हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट मतलब आई से सबसे जो दूर वाला है, ठीक है, I dot के, उसके साथ scalar product times J minus पहले का जो नज़दीक वाला है, ठीक है, डॉट जे, ठीक है। तो इसे ऐसे ही कह सकते हैं कि फर्स्ट, इसे हम कह सकते हैं that is first, second and that will be the third, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या पढ़ेंगे हम लोग, first third, first third second minus first third second minus first second third, first second and third. तो ये आप याद रख सकते हो कि first third second minus first second third. तो यहाँ पे आपका जो फर्स्ट है आई है, सेकेंड आपका जे है और ये क्या आपका है थर्ड है। तो ये हो गया first third second minus first second third, third मतलब के कैप। जाहिर सी बात है ये जो वेक्टर होगा वो जे के के प्लेन में होगा, जे के मतलब वाई जेड प्लेन में होगा ये वेक्टर, ठीक है। अच्छा, आई और के ऑर्थोगोनल वेक्टर्स हैं और आई के ऑर्थोगोनल वेक्टर्स हैं, तो ये वैल्यू कितनी आने वाली है, that become zero. And I J also orthogonal vectors हैं, परपेंडिकुलर वेक्टर्स हैं, तो ये भी जीरो आ जाएगा। तो टोटल क्या आ गया आपका, जीरो आ गया, ठीक है। तो आई जे का, आई जे के का जो वेक्टर प्रोडक्ट है, वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट, ये जीरो आता है, जबकि स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट अगर आपने निकाला होगा तो इसका स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट वन आता है।